21वीं सदी का सबसे लंबा पूर्ण चंद्रग्रहण शुक्रवार को रात को हुआ। दुनिया ने कुछ घंटों के लिए चांद को अपना रंग बदलते हुए देखा। सफेद रंग के चांद ने धीरे धीरे रंग बदला और एक समय ऐसा आया जब वह सुर्ख लाल रंग अपना चुका था। आपको बता दें, भारत में शुक्रवार देर रात करीब 11:54 पर चंद्रग्रहण शुरू हुआ। इस दौरान देश और दुनिया में लोग इस अद्भुत नज़ारे को साक्षी बनने के लिए आसमान में टकटकी लगाए हुए देखते रहे। चंद्रग्रहण को देखने के लिए दुनिया में लोग घरों से बाहर निकले। कई देशों में इसे देखने के लिए काफी इंतजाम भी किए गए थे। दुनिया भर के लिए भले ही यह घटना ब्रह्मांड की एक प्रक्रिया से जुड़ी हुई हो, लेकिन भारत में इसे एक आस्था के विषय के तौर पर देखा गया। चंद्रग्रहण क्यों होता है? इसका सीधा जवाब है कि चंद्रमा का पृथ्वी की ओट में आ जाना। उस स्थिति में सूर्य एक तरफ, चंद्रमा दूसरी तरफ और पृथ्वी दोनों के बीच में होती है। जब चंद्रमा धरती की छाया से निकलता है तो चंद्रग्रहण पड़ता है। चंद्रग्रहण purnima का दिन पड़ता है, लेकिन हर purnima को चंद्रग्रहण नहीं पड़ता। इसका कारण है कि पृथ्वी की कक्षा पर चंद्रमा की कक्षा का झुके होना। यह झुकाव तकरीबन 5 डिग्री है, इसलिए हर बार चंद्रमा पृथ्वी की छाया में प्रवेश नहीं करता, उसके ऊपर या नीचे से निकल जाता है। यही बात सूर्य ग्रहण के लिए भी सच है। सूर्य ग्रहण हमेशा अमावस्या के दिन होता है, क्योंकि चंद्रमा का आकार पृथ्वी के आकार के मुकाबले लगभग 4 गुना कम है। इसकी छाया पृथ्वी पर छोटी आकार की पड़ती है, इसलिए पूर्णता की स्थिति में सूर्य ग्रहण पृथ्वी के एक छोटे से हिस्से से ही देखा जा सकता है। लेकिन चंद्रग्रहण की स्थिति में धरती की छाया चंद्रमा के मुकाबले काफी बड़ी होती है, लिहाजा इसे गुजरने में चंद्रमा को काफी वक्त लगता है।